अब गाइस दिखते हैं कोशन 5th of exercise 11.2 कोशन 5th क्या गह रहा है गाइस क्या रहा है draw a line segment AB of length 8 cm जैसे ऐसे कॉशन कहता रहाता है वैसे वैसे बनाते रहो सबसे बहुत है क्या रहा है एक line मनाओ AB जिसकी length 8 cm तो मैं बना देता हूं 8 cm की मैंने यह line मना दे then इसको नाम देने के लिए कह रहा है AB तो मैंने इसको AB नाम दे दिया और इसको यहाँ पर लिख दिया 8 cm okay then कह रहा है taking A as center draw a circle of radius 4 cm कह रहा है इस A को ना center लेके फिर एक 4 cm radius का circle ला तो मैं 4 cm का एक compass खोल लेता हूं 4 cm की a compass खोल डी थोड़ी सी छोटी 4 cm की a compass खोल डी ठीक है तो यह 4 cm की a compass खोल लेता है यह को center लेके circle बना दू तो मैं मना देता हूं circle कि यह को center लेके मैंने circle बना दिया ठीक है इसकी radius 4 cm है यहां से यहां तर चैप थोड़ी सी लाइन मिना के center है इसको यहां से चाहिए आप इसके अंदर ही लिख दो यहां पर radius is equals to 4 cm ओके फिर कह रहा है कि end taking b as center draw another circle of radius 3 cm कह रहा है अब b को center लेके circle बना हो इस b point को center लेके circle बना हो पर उसकी radius हो 3 cm तो 3 cm की radius मना देगे हैं यह 3 cm कर दी तो 3 cm की radius का circle मना देते हैं b को center लेके ओके यहां पर लिख दो और इसको यहां पर लिख दो और इसको तो 3 cm स्टॉक्स कॉमेटर के अटने कुरणा कुमणा हो तन तन जिए को यहां तो 19 acálungen डुक्त सरकल पघल पे टेंजेंग्यिटिस के अप अयको प्रॉम वान नहीं और जारी मीर्या इस के tracked or the इस सेरकल पर हमने इसी जरी चैनल देया उदाए इसके लाक्ता क्या तो हम करने का तरीका यह लग हो ता जब भी आगल दिया थो थो तो हम बैसे करते हैं कैसे हम बैसे कटके नहीं है जैसे कोई हम से थोड़ी मतल हम हाफ से बड़ी कमपस खुलते हैं इसका हाफ मने कुछ यहाँ तो तूपस कहले है थोडी बड़ी कमपस को लो तो एड़ नहीं नहीं हाफ से बड़ी कमपस को यह दिखई रहा ना यह लगा है इस तक bastard अब यह से एसे एसे आझा हगे टो इए से एसे आरके रही ठीक है क्या लेदा दो यह मैंने इससे मिला दिए कि अब यह हमारी आर्ग लागिज़ यह इस पॉइंट लेके इसको सेंटर लेकि किसी high को भी center ले लो चाहिए और इस point को ले लो चाहि इस point इतने ले लो यह तो same ही है क्योंकि यह दोनों बस एक्टर है यह इस पॉंट को कुछ भी लेलो M ले लो चाहिग है ठीक है AM is equal to mb है क्योंकि यह हमने बैसेक्टर बनाया, बैसेक्टर मतलब दोनों को equal parts में उख़टना, तो यह दोनों equal होने चाहिए, obviously equal होंगे, तो हमने इन में से किसी एक जितनी compass कोल ली, और center ले लिया M को, M को center लेके एक circle बना दो, okay, M को center लेके circle बना दिया, मैंने circle मिला दिया, अब यह circle जा जा टच कर रहा है उस point को मिला दो, एक?」 इस parent को touch कर रहा है, एक इस point को touch कर रहा है, और यह circle सीर्क्ल को इस point पहři तुए इतो सिर्ट निया की चानल करना है थिसको निया पर यहाँ पाजक करना ठीक है सर्कल इस पोइंट पर चारपल बॏच कर रहाे बी से अब एसे यहां टेंजन डवाना दो इन दोनों जग हपे और एसे इन डोन tasting अवाना दो ठीक है यह हमारी tangent बन गी और A से यहां पर tangent बना दो दोनो दरफ इसी था कोशन एंट टैंजन न आप जाधा तर मतलब यही कर ख़तम कर दियो करो ठीक है। जाधा अगे लिए तो आगे ले जो यहई कोई दिक्कत नहीं है यह यही तक नहीं होती है सबसकता है तो मैं स्टेपस छेक्षन करेंगे और मुझे करुब तो सबसक्पराइस मैं जाए तो अब दियुक्स करें आश्य किसे इस अपने लिए जब आ अपने लिखा होता है वैसे वैसे-ई-चो को steps of construction लिखने होते हैं, अब मैं इसको आपको बता देता हूं steps of construction क्या लिखेंगे, पहले में क्या लिखेंगे, सबसे पहले हमने line बनाई है 8 cm की यहां से, सबसे पहले लिखेंगे, draw a line AB of 8 cm, ठीक है, first point में यह, फिर second point में क्या लिखेंगे, taking a as center, draw a circle, यह हमने circle बनाया है, जब a को center लिया था हमने, a को center लेगे, 4 cm radius का circle बनाया था, तो क्या लिखेंगे, second point में, draw a circle at point a, या taking point a as center of radius 4 cm, 4 cm radius का हमने circle बनाया यह वाला, फिर क्या लिखेंगे, taking b as center, हमने b को center लिया, फिर 3 cm का circle बनाया, taking b as center and radius 3 cm draw a circle at point b, ठीक है, b point वे हमने circle बना दिया, ठीक है, यह 3 cm radius का, यह 3rd step हो गया, फिर 4 step में हमने क्या किया, 4 step में हमने क्या था, इसका बस अक्टर किया, a और b, यह जो a b point है, इसका बस अक्टर किया यह, ठीक है, add point m, बस लिखेंगे, 4th point में बसक्ट, align segment a b, add point m, ठीक है, हमने add point m पे बसक्ट किया, यह 4th point हो गया, ठीक है, उसके बाद यह जोड दिया, फिर taking am as radius, ठीक है, फिर 5th point में लिखेंगे, taking am as radius and m as center, ठीक है, taking am as radius and m as center, m को center लेके, और am को radius लेके, यह बड़ा circle बनाके, फिर अगले step में लिखेंगे, इसको इससे जोड दिया, इसको इससे जोड दिया, इसको इससे जोड दिया, points को नाम दे दो, इसको दे दो, p, q, r, s, फिर last step में लिखेंगे, हमने a को p से जोड दिया, a को q से जोड दिया, and b को r से जोड दिया, and b को s से जोड दि that's it, tangents are obtained ठीक है, बस अपने यहां भी लिखना होता है ठीक है, जैसे आपकी English है यह आपकी Hindi होगी जैसे भी वैसे वैसे आपको लिखना होता है ठीक है, तो question 5th भी होगा हमारा complete